Hello friend, my name is Kreetika and welcome you to our YouTube channel, जिसका नाम है राके सकी क्लास, So today I am gonna teach you Tense. So, आगे बढ़ने से पहले चैनल को सस्क्राइब कीजिये और बैल आइकन को जरू हिट कीजिये ताकि रोज आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको ताइम पर मिल जाए. So, without in what to do, let's get started. So, Tense, Tense का मरलब होता है काल और काल का मरलब होता है समय and time is divided into three parts. Present, Past, Future, Present वर्तमान काल जो समय चल रहा है. Past, भूत काल जो समय बीद गया और Future, भविश्ची काल जो आने वाला समय है. So, जैसे Tense को तीन भागों में बांटा है, वैसे ही अब हम Present को भी चार भागों में बांटेंगे. Present, Indefinite Tense, Present, Continuous Tense, Present, Perfect Tense, Present, Perfect, Continuous Tense. और ऐसे ही Past के भी होंगे और Future के भी होंगे. Past के, Past, Indefinite Tense, Past, Continuous Tense, Past, Perfect, Tense, Past, Perfect, Continuous Tense. और ऐसे ही Future के, Future, Indefinite Tense, Future, Continuous Tense, Future, Perfect, Continuous Tense. सो बात कते हैं पहचान की तो सबसे पहले लेते हैं present indefinite tense जिन हिंदी के वाक्यों के अंत में ता ते ती आता है वे वाक्यों present indefinite tense के होते हैं और इनमें helping verb do orders का प्रयोग होता है और इसमें singular वचन के साथ S.A.S. का प्रयोग होता है singular वचन जैसे की he, she, it, name, singular इसके साथ आपने S.A.S. का प्रयोग करना है राम पढ़ता है, राम reads, राम नहीं पढ़ता है, राम does not read, क्या राम पढ़ता है, does राम read, मैं पढ़ती हूँ, I read मैं नहीं पढ़ती हूँ, I do not read, क्या मैं पढ़ती हूँ, do I read यहां भी देख सकते हैं, जैसे की normal वाले sentence आपने जब बनाने हो, तब subject प्लस V1 प्लस other word, राम स्कूल जाता है, राम गोज टू स्कूल जब आपने negative not वाले sentence बनाने हो, तब subject प्लस do does प्लस not प्लस V1 प्लस other word, राम ड़स नाट गो टू स्कूल interrogative question वाले बनाने हो, do does प्लस subject प्लस V1 प्लस other word, क्या राम स्कूल जाता है, ड़स राम गो टू स्कूल, और I, I go to school, मैं स्कूल जाती हूँ, मैं स्कूल नहीं जाती हूँ, I don't go to school, क्या मैं स्कूल जाती हूँ, do I go to school, आप ऐसे ही इसकी practice कीजी और बहुत ही जल्द आप present inde definite terms का use सिख जाओगे, तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो like कीजिए और share कीजिए, मिलतु हूँ मैं आपको अपने next review में, तब तक के लिए take care and bye bye